हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और आपके YouTube channel J K tech and finance में। तो दोस्तों एसबीआई के small cap fund को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। इस फंड ने पिछले एक साल में इकतालीस पॉइंट चार आठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। जब से ये फंड लॉन्च हुआ है दोस्तों, तब से इस फंड ने एनुअली छब्बीस पॉइंट नाइन ज़ीरो परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। और हाल फिलहाल में इसकी जो एन वैल्यू है एक यूनिट की तेईस जुलाई 2024 तक दो सौ एक पॉइंट सेवन ज़ीरो रुपीज़ की चल रही है। और आप इस फंड में पाँच सौ रुपये से एसआईपी मोड में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं कम से कम। मान लीजिए दोस्तों, अगर कोई बंदा एक हज़ार रुपये की एसआईपी शुरू करता है हर महीने इस फंड में अगले तीन सालों के लिए, और जो रिटर्न है वो हम यहाँ पे पिछले तीन सालों वाला चौबीस पॉइंट सेवन वन परसेंट अगर मान के चलें तो तीन सालों बाद उनकी जो फंड वैल्यू हो जाएगी वो अप्रोक्सीमेट हो जाएगी fifty three thousand six hundred and seventy three rupees. Future में ये रिटर्न दोस्तों कम ज़्यादा भी हो सकता है, उसी हिसाब से फंड वैल्यू भी ऊपर नीचे हो सकती है। और दोस्तों मान लीजिए अगर कोई बंदा अठारह हज़ार रुपये लमसम इन्वेस्ट करता है इस फंड में अगले पाँच सालों के लिए, और रिटर्न हम यहाँ पे पिछले पाँच सालों वाला तीस point six seven percent per annum का लेके चलें तो उनकी जो फंड वैल्यू हो जाएगी पाँच सालों बाद वो हो जाएगी sixty eight thousand five hundred and eighty four rupees approximate. लेकिन फ्यूचर में ये रिटर्न कम ज़्यादा भी हो सकता है, उसी हिसाब से इनकी फंड वैल्यू भी ऊपर नीचे हो सकती है। ये फंड पिछले चौदह सालों से दोस्तों चल रहा है। इस फंड का फंड साइज़ तीस हज़ार आठ सौ पैंतीस पॉइंट एट सेवन करोड़ का है। कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं है। एग्जिट लोड चार्जेस आपको एक परसेंट लगेंगे, वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे आपको ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट का कमीशन देना होगा। टैक्स इम्प्लीकेशंस की बात करें तो दोस्तों अगर आप अपने पैसे को एक साल से पहले निकालोगे तो आपको पंद्रह परसेंट नहीं, अभी बीस परसेंट का short term capital gain tax देना होगा। ये रिसेंटली अपडेट हुआ है दोस्तों। अगर आप अपने पैसे को एक साल के बाद निकालोगे तो आपको दस परसेंट का नहीं, बारह पॉइंट पाँच परसेंट का long term capital gain tax देना होगा। अगर आपका जो रिटर्न है वो पर फाइनेंशियल ईयर एक लाख से ज़्यादा का है, अगर आपका रिटर्न पर फाइनेंशियल ईयर एक लाख से कम का है तो आपको ये बारह पॉइंट पाँच परसेंट का long term capital gain tax नहीं देना होगा। लेकिन अगर आपका रिटर्न एक लाख से ज़्यादा का भी है पर फाइनेंशियल ईयर तो पहले एक लाख पे आपको कुछ नहीं देना है, एक लाख के ऊपर जितना भी रिटर्न होगा उस पर ही आपको ये बारह पॉइंट पाँच परसेंट का long term capital gain tax देना होगा। अगर आप अपने पैसे को एक साल से पहले निकालोगे तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड चार्जेस लगेंगे, एक साल के बाद निकालोगे तो कोई भी एग्जिट लोड चार्जेस नहीं लगेंगे। आर श्रीनिवासन जी पिछले दस सालों से इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। ये फंड दोस्तों इक्विटी बेस्ड फंड है तो वेरी हाई रिस्क कैटेगरी में आएगा। क्राइसिल ने इसको थ्री स्टार रेटिंग दी है, मॉर्निंग स्टार ने इसको फोर स्टार रेटिंग दी है।
Value research ने इसको फोर स्टार रेटिंग दी है एंड एंजल वन ने इसको दोस्तों पंद्रहवां रैंक दिया है small cap fund कैटेगरी में। टॉप के सेक्टर्स की अगर हम बात करें जिनमें कि आपका सबसे ज़्यादा पैसा ये mutual fund इन्वेस्ट कर रहा है, तो सबसे ऊपर आता है कंज्यूमर ड्यूरेबल्स तेरह point four one percent. There after आता है industrial products, debt others, construction, finance, leisure services, electrical equipments, chemical and petrochemicals, banks and retailing में आपका 3.93% पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। टॉप की अगर होल्डिंग्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपका पैसा ट्रैप्स में ये mutual fund इन्वेस्ट कर रहा है 10.79%। दूसरे नंबर पे आता है Blue Star, Finolex Industries, Kalpataru project, G E T N D India, Whirlpool India, Carborundum Uni, Chalet hotels में आपका 2.53% पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। तो दोस्तों इस फंड की डिटेल एनालिसिस हमने आपके साथ साझा कर दी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।